Hello everyone, welcome to Pharma Study. आज हम बात करेंगे फर्स्ट एड के one of the important topic के बारे में uh, जो कि Snake Bite है। आज का हमारा टॉपिक है Snake Bite. Snake Bite जैसे कि आपको पता है कि आजकल uh, जो चांसेस हैं Snake Bite के बढ़ जाते हैं। uh, ये जो रेनी सीजन है, आप ये uh, इसको लगा लो, जो समर से ये स्टार्ट हो जाता है टिल कमिंग विंटर्स तक, ठीक है। तो अक्टूबर नवंबर तक का जो टाइम होता है उस टाइम पे <clears throat> Snake Bite के चांसेस ज़्यादा होते हैं और specially in rainy seasons snake bite के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो अगर आपको या आपके कोई नोन है उनको या आपके सराउंडिंग में किसी को भी Snake Bite हो गया है, उस टाइम पे आपको क्या फर्स्ट एड देना है, किन चीज़ों का ध्यान रखना है, तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो जो आपका फर्स्ट एड है फॉर Snake Bite, ये बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल हो जाता है। ये क्रूशियल किस लिए हो जाता है? क्योंकि अगर स्नेक जो आपका है वेनेमस स्नेक है, वेनेमस स्नेक मतलब वो सांप जिसमें जहर है, ठीक है, और उसको हम फर्स्ट एड दे देते हैं तो चांसेस ऑफ रिकवरी बढ़ जाते हैं, ठीक है, और पेशेंट के इम्प्रूव होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, ठीक है। आपको एक चीज़ और भी ध्यान में रखनी है, जब हम स्नेक्स Snake Bite की बात करेंगे तो सारे स्नेक आपके पॉइजनस नहीं होते हैं। कुछ वैरायटी होती है स्नेक्स की, जैसे कि वाइपर हो गया, ठीक है, आपका कोबरा हो गया, ठीक है। ये जो कुछ वैरायटी है स्नेक्स की, ये आपके स्नेक्स जो होते हैं पॉइजनस होते हैं, ठीक है। अब स्नेक चाहे जो मर्जी हो, पॉइजनस हो, नॉन पॉइजनस हो, सांप ने जब आपको काट लिया तो आपको फर्स्ट एड देना है। तो अगर सांप आपको काट लेता है तो फर्स्ट एड का बेसिक प्रिंसिपल आपको फॉलो करना है, ठीक है, जो कि तीन सी है, चेक, कॉल एंड केयर, ठीक है। ये मैं आपको फर्स्ट वीडियो में आपको बता चुका हूँ फर्स्ट एड की, ठीक है। तो चेक, कॉल कर, कॉल एंड केयर करने के बाद कॉल आप कहाँ करोगे, 108 नेशनल एम्बुलेंस सर्विसेज में, ठीक है। तो इंडिया का जो एन ए एस नंबर है, नेशनल एम्बुलेंस सर्विस नंबर है, वो 108 है, वो आपको ध्यान में रखना है। आ, तो अगर आपको स्नेक ने बाइट कर लिया है तो सबसे पहला पॉइंट आपको काम रहना है, ठीक है। आ, आपको अगर काटा है तो आपको खुद को काम रहना है, और अगर किसी पर्सन को काट दिया है और वो पैनिक में है तो उसको बोल, उसको आपको मोटिवेट करना है कि वो शांत रहे, ठीक है, एक ही पोजीशन पर रहे, ठीक है। क्यों? क्योंकि जितना वो पैनिक में रहेगा, जितना वो घबराहट में रहेगा, उतना उसका हार्ट रेट बढ़ेगा। हार्ट रेट बढ़ने की वजह से जो चांसेस है स्नेक वेनम के बॉडी में स्प्रेड होने स्प्रेड होने के चांसेस क्या मतलब वो क्विकली आपके ब्लड स्क्रीन ब्लड स्ट्रीम में स्प्रेड कर जाएगा। जितना हार्ट रेट बढ़ेगा उतना खून जो है आपके शरीर में दौरा करेगा, जितना फास्ट दौरा करेगा उतना ज़्यादा अब जो ब्लड है वो पॉइजन को कैरी करेगा। तो चांसेस ऑफ टॉक्सिसिटी या स्प्रेड ऑफ वेनम बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए उस पेशेंट को बोलना है कि शांत रहे, ठीक है, और एक जगह पर रहे, इधर उधर जाए ना, ताकि हार्ट रेट जो है वो मिनिमम हो, ठीक है, वर्क जो है उसका कम हो, हार्ट पे लोड ज़्यादा ना पड़े, जिसकी वजह से वेनम ज़्यादा स्प्रेड ना हो बॉडी में। Second, move away from the snake. कभी कभी स्नेक्स जो हैं वो मल्टीपल बाइट्स करते हैं, तो स्नेक अगर आपके आसपास है और आपको बाइट कर लिया है, आपको काट लिया है, तो आपको साइड में हो जाना है, ठीक है, अपने आप को साइड में कर लेना है, ठीक है, तो स्नेक से दूर हो जाना है आपको, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट, जो आपकी बाइटिंग साइट है, जो बाइटिंग लिम्ब है, उसको इमोबिलाइज कर लेना है, ठीक है। इमोबिलाइज के लिए आपको, आप किसी सूखी लकड़ी का सहारा ले सकते हो, ठीक है, जो भी आपके सराउंडिंग में अवेलेबल होगी। तो बेसिकली आपको एक स्प्लिंट या स्लिंग बना करके जो लिम्ब है उसको स्टिल कर देना है। स्टिल में कहने का मतलब है कि उसको इमोबिलाइज कर देना है, ताकि जो बाइटिंग लिम्ब है वो आपका हिले ना, ठीक है। नेक्स्ट जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, जो भी आपका बाइटिंग साइट है उसके सराउंडिंग में अगर आपने कुछ पहना हुआ है, मान लिया अगर आपका, आपको हाथ में काटा है और आपने कड़े पहन के रखे हैं, अंगूठी पहन के रखी है, तो ये चीज़ें आपने उतार लेनी है। क्यों? क्योंकि बाइटिंग साइट पे क्या हो जाता है, स्वेलिंग होनी स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। स्वेलिंग जैसे होनी स्टार्ट हो जाती है तो ये चीज़ें आपकी जो भी टाइट होंगी और टाइट होगी और वो डेंजरस हो जाती है बॉडी के लिए, ठीक है। तो जो भी टाइट क्लोथिंग है, ज्वेलरी है, एसेसरीज नियर बाइटिंग साइट जो है उसको हटा देना है, एकदम से रिमूव कर देना है या रिमूव करवा देना है। तो ये चीज़ भी बीइंग फर्स्ट एड आपको ऑब्जर्व करनी है कि बाइटिंग साइट के आसपास कुछ पहना पहना तो नहीं है, कोई कंगन तो नहीं है, कोई कड़ा तो नहीं है, या पाँव में पायल तो नहीं है पहनी, तो ये चीज़ें हटा देनी है, ठीक है।
अब नेक्स्ट सबसे इम्पॉर्टेंट है, जो बाइटिंग साइट है उसको हार्ट से नीचे रखना है। हार्ट से बिलो रखने का लॉजिक ये है कि हार्ट तक ब्लड को पहुँचने में टाइम लगेगा, ठीक है। तो जो बाइटिंग साइट है उसको हार्ट से नीचे रख देना है ताकि जो वेनमस साइट है आपकी ऊपर जाने में टाइम लगाएगी, ठीक है। तो इसलिए उसको हार्ट हार्ट से नीचे रखना है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट, ये इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, क्लीन द वुंड, ठीक है। तो आ, आ, क्या बोलते हैं, जो ज़ख्म है, ठीक है, उसको साबुन से आप अच्छे से धो सकते हो, ठीक है, आ, पानी से अच्छे अच्छे से धो सकते हो, ठीक है, साबुन और पानी मिला करके आप अच्छे से उसको धोगे, ठीक है। ये क्या करेगा, रिड्यूस करेगा रिस्क ऑफ इन्फेक्शन को, ठीक है। और ये आपको ध्यान में रखना है कि जो बाइटिंग साइट है वो बहुत ज़्यादा पेनफुल होती है, तो बाइटिंग साइट पे आपने आइस अप्लाई नहीं करनी है। और दूसरा टॉर्निक्वेट, मतलब जो आपका बाइटिंग साइट है उसको टाइट बांधना नहीं है, ठीक है। तो ये हमेशा ध्यान में रखना है कि बाइटिंग साइट को आपने बांधना नहीं है। नेक्स्ट, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट आपका पॉइंट है, do not cut और सक the wound, ठीक है। सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जो कि हम और पुराने टाइम में ये अक्सर होता था कि हम ये मान करके चलते थे कि हम अगर जहाँ पर स्नेक ने काटा है उस साइड को अगर हम काट दें, वहाँ से ब्लड थोड़ा रिमूव कर दें, तो जो पॉइजन है वो ब्लड के थ्रू जितना हम ब्लड को बाहर निकालेंगे उतना वो बाहर निकल जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। और अगर हम काट करके ब्लड को सक कर लेते हैं उससे भी पॉइजन आपका दूर हो जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। तो ना ही आपको बाइटिंग साइट को कट करना है, ना ही वहाँ से आपको पॉइजन सक करना है, ठीक है। अगर हम ऐसा करते हैं तो हम उल्टा उस पेशेंट को भी डैमेज में लाते हैं और अपने के लिए भी आ, हम क्या कर सकते हैं, आ, मतलब एक तरह से हम फर्स्ट एड प्रोवाइडर के लिए भी ये एक रिस्की सिचुएशन हो जाती है, ठीक है। तो इसलिए आ, किसी भी सिचुएशन पे आपको आ, जो बाइटिंग साइट है उसको काटना नहीं है और उसको सक नहीं करना है, ठीक है। तो ये सबसे इम्पॉर्टेंट है। और एक्सट्रैक्शन पंप्स भी आते हैं, ठीक है। तो ये भी जो कुछ स्टडीज़ है उसमें ये शो होता है कि जो एक्सट्रैक्शन पंप्स हैं उसको वो कोई ज़्यादा उसका इफ़ेक्ट नहीं है, ठीक है। जो वेनम है जब आपका ब्लड में एक बार चला गया, स्नेक ने काट लिया है, तो वो पॉइजन जो है ना वो आपके ब्लड में चला गया है, ठीक है। तो एज एज it is एक्सट्रैक्शन पंप से, वेनम एक्सट्रैक्शन पंप से कुछ ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं होता है, बल्कि उल्टा ये टिश्यूज़ को डैमेज करता है, जो बाइटिंग साइट के नियर बाय जो स्किन होती है, जो सेल्स होते हैं, उनको डैमेज करता है। रादर आपको क्या करना है, आपको वाइटल साइंस मॉनिटर करने हैं, ठीक है। आपको इम्पॉर्टेंट साइंस देखने हैं, जैसे जो पेशेंट है, ठीक है, वो ढंग से सांस ले पा रहा है कि नहीं, उसको सांस लेने में दिक्कत तो नहीं हो रही है, हार्ट रेट उस पेशेंट की बढ़ तो नहीं रही है, ठीक है, लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस है कि नहीं है, बेहोशी की हालत में तो नहीं जा रहा है, ठीक है, मुंह से झाग तो नहीं निकल रहा है, ठीक है, मुंह से ब्लीडिंग तो नहीं हो रही है, आईज या नोज से ब्लीडिंग तो नहीं हो रही है। तो ये साइंस, ये वाइटल साइंस आपको ऑब्जर्व करने हैं। और अगर पेशेंट सांस नहीं ले पा रहा है और उसकी जो ब्रीदिंग है लेस देन टेन सेकेंड्स, मैं, मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको सीपीआर में, ठीक है, तो लेस देन टेन सेकेंड्स है और आपको अगर नहीं सुनाई दे रही है तो आपको सीपीआर स्टार्ट कर देना है। सीपीआर बहुत ही इम्पॉर्टेंट वीडियो है मेरी, वो आपने देखनी है, ठीक है, सीपीआर कैसे देना है। और being a first aid provider, मेरे ख्याल से सभी को फर्स्ट एड प्रोवाइडर होना चाहिए, ठीक है, तो आपको ये सीपीआर देना आना चाहिए, ठीक है। सो नटशेल में हम बात कर लेते हैं कि जो Snake Bite है वो आपका लाइफ थ्रेटनिंग हो स-, हो सकता है, ठीक है, अगर आपको वेनमस स्नेक ने काटा है, पॉइजनस स्नेक ने काटा है, ठीक है, तो प्रॉपर मेडिकल ट्रीटमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। एंटी स्नेक वेनम ही इस टाइम पे इफ़ेक्टिव है, ठीक है, तो एंटी स्नेक वेनम ही उस पेशेंट को जाएगा और प्रॉपर मेडिकल अटेंशन अगर उस पेशेंट को मिल जाती है तो वो पेशेंट की जान बच सकती है, ठीक है। और अननेसेसरली डिले उस पेशेंट की जान ले सकता है, ठीक है। और आप ये समझ सकते हो कि बहुत सारे केसेस ऐसे हैं जिसमें प्रॉपर एंटी स्नेक वेनम का जो एडमिनिस्ट्रेशन हुआ है तो जो लाइफ्स है पेशेंट्स की वो बची हैं, ठीक है, और सीरियस कॉम्प्लिकेशन होने से पेशेंट्स बचे हैं, ठीक है। तो ये मेरा एक छोटा सा वीडियो था regarding snake bite. Snake bite पे आपको क्या करना है, क्या फर्स्ट एड देना है। मेरा अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो do like and subscribe, share as many as people, ठीक है। अ, ये फर्स्ट एड सीरीज़ मेरी बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज़ है। I hope आप आगे, अ, इस सीरीज़ को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करोगे। सभी के लिए फर्स्ट एड इंपॉर्टेंट है। So thank you for watching, thank you, do subscribe and share Pharma Study.